मेरे बच्चो आप हमेशा परशानियों में घीरे रहते हैं आपकी परशानियों का कारण जी है आप सोचते हैं कि जैसा मैं चाहा रहा हूँ जिन्द की वैसी नहीं हो रही मेरे आसपास के लोग भी मेरे अनुसार नहीं चल रहे उनकी सोच मेरी सोच से अलग है यही आपके द और दूसरे के हर कमी याद है आपको लगता है कि आपने सब रिष्टे दिल से निभाये हैं बाकि तो बस रिष्टो का फायदा उठाते हैं आपको लगता है कि आप किसी रिष्टे से दूरी बना रहे हैं तो ऐसा करने के पीछे आपके हर वजह जाइज है प्रनतु अगर हर दुख, हर तकलीफ बस आपके हिस्से में आई है, बाकि सब की जिनकी में सही चल रहा है, अगर आप से कोई गलती हो जाती है, तो ये आपकी भूल मातर थी, ऐसा करने के पीछे आपकी कोई बुरी मंचा नहीं थी, इसलिए खुद की गलती को आप उसी पल भूल जाते हैं, परन्तो अगर कोई दूसरा गलती करते, तो आपको लगता है कि ये उसकी बूरी सोच का नतीज़ा है, ये कोई उसकी सोची समझी साजीश है, इसलिए उसे माफ करने या उसकी गलती को भूल जाने का तो स्वाल ही नहीं होता, आपको लगता है कि जीवन का सारा नुबव, स जी रहा होता है, तो वह इंसान आपको इंकारी लगता है, गमंडी लगता है, प्रन्तो जब खुद इसी भरम में जी रहे होते हैं, तो आपको अपना जीवन संघर्ष सा परतीत होता है, आपका पूरा जीवन यूँ ही बीच जाता है, कभी भी आप ये नहीं सबकार कर पा आप यह नहीं देख पाते कि सब में एक अंतर काल चक्र का है किसी का बूरा समय बीट गया किसी का चल रहा है किसी का आने वाला है हर वक्त दूसरों की बुराएं देखने की आदत के चलते उनकी बुराएं गिनवाना असान है प्रन्तु क्या आप उनकी खूबिया पहचान कर उनका हाथ थाम कर उन्हें उनकी कम्यों से भात निकाल सकते हैं यही तो आपकी सब दुखों का कारण है कि आप अपने अंदर सुधार किये बिना चाहते हैं कि दुनिया आपके अनुकल हो जाए आप अपने आपको सुधारने की बजाए दुनिया को सुधारने की कोशिश कर रहे हैं यह सब दुखों का कारण है मेरे बज्चे मेरी बात को ध्यान से समझो और अपने आपको टटोलने की कोशिश करो कि मैं जो कह रहा हूं क्या हो सच है ना तो अपने आपको बदलने की कोशिश करो अपने आपको बदल लो तो खुशियां अपने आप आपके पास आ जाएंगी